धलू, नमस्कार, किसान साथियो, मेरा नाम दलभीर है और मेरे इस यूटुब चैनल में आपका स्वागत है। मेरे इस यूटुब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है। और आज में आपके लिए एक खेती से जुड़ी नई वीडियो ले कराया हूँ। इस वी के लिए फसल सक कर पणाना क्यों जुरूरी है। गवार की खेत्थी के लिए कौन सा बीज का चुनाओ करें। कौन कौन सी इसकी उन्नत किसमें हैं। किस तरह में बीज का उपशार करना है। इसके लिए में बीज की मातरा की कितनी जूट पड़ेगी। इसकी खेती शित्ता ऐसे शित्तरों में की जाती है, गवार की खेती के लिए जल परबंदन का होना बहुत जुरूरी है, और इसमें केट परबंदन वर रोग परबंदन भी बहुत जुरूरी है, इसके बाद हम इसके कटाई वा कटाई करते हैं, अब हम बात करते हैं कि इसकी इंकम प्राप्त हो इस वीडियो को अन्त तक जुरूर देखे ताकि आपको खेती से जुरूरी सभी जानकारी प्राप्त हो अगर आप चैनल पर नई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जुरू करे ताकि इन्ने किसानों को जानकारी प्राप्त ह तो अगर आप पूर आने वाली वीडियो पर नोटिफिकेशन आपको मिलती रही चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसका अच्छा दाम भी मिलता है इससे किसान सलाना लाखोर उपागी कमाई कर सकते हैं इसकी खेती मुक्यतों पर राजस्तान हरियाना उत्तरपदेश अंपिवा माराष्टर के कुछ इस्षों में की जाती है माराष्टर में लगबग 9.16 में इसकी खेती की जारी है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पस्षों को गवार खिलाने से उनमें तागत आती है तो दारू पस्षों की दूद देने की समता में वर्द्य होती है गवार से गौन का निर्मान भी किया जाता है गवार गम गाफ योग अने कुतपादों में होता है गवार फली से स्वादिष्ट सब्जी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दाल थासूप बनाने में भी क्या जाता है गरामिन चेतरों में यह एक काफी लोग पीडिया फसल है हेलो नमस्कार सभीकिसान भायों का मेरे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है आज मैं आपको 365 गवार की वरैट्टी के बारे में कुछ विशेशता हैं बताऊंगा गवार की 365 वरैट्टी की पैदाबार स सबसे अच्छी होती है यह गवार बिल्कुल वाइट होता है अगर बारिश जादा हो जाए तो इस वरैट्टी का रंग कुछ काला भी पड़ जाता है इसकी बाई हरियानावा राजस्तान में की जाती है एक एंकट के लिए 5 किलो बीज प्रियापत रहता है इसकी विजाई आप अलकी मद्यम बारी और रितली मिट्टी में की जा सकती है 5 के जिब पैकट के किमत 500 रुपए के आसपास होती है 365 वरैट्टी के पोद्द की आईट सबसे जादा होती है इस वरैट्टी में किसी भी वरकार की कोई विमारी नहीं आती है अगर यह वीडियो आपको करें कमेंट और इंडियन टेक्निकल फार्मिंग को सुब्सक्राइब करें धन्यवाद वायू नंबर साथ खेत की त्यारी बराट फसल पत्ति या फसल चकर नंबर नो बीज का चुनाओ बीज की उननत किसमें बीज का उप्चार बीज की मातरा नंबर दस पिज्जाई या फसल की बुआई नंबर ग्यारा फसल की बुआई थथा ऐसी चेत्रों में नंबर बारा खर्पतवार की रोगताम नंबर तेरा तीस तिन के बाद निराई या गूडाई नंबर चौबदा तीस तिन बाद सिच्चाई नंबर पंदा अजल का परबंदन नंबर शोड़ा कीट वर रोगगा परबंदन नंबर शोड़ा इंसेक्टिस साइड वर टोनिक का स्प्रे नंबर श्ता कटाई फिर कडाई फिर पंडारन ये मुक्य सावदानी है जो में गवार की खहति के लिए उप्युकत समया गॵार की है करीब ऑर गर्मी के मौसम में कजाती है कली फचल की वहाए के लिए मई मैंने का स्प्तनब खोड़ा उप्यूकत समय है गोई आप नैरी पानी से भी कर सकते हैं देरी से बहाए करने पर पैदावार पर पर प्र्तिकल प प्वाई कर देने चाहिए बजार में बाजरा की बहुत सी वराइटियां प्लूब्द होती है, मैई मैने में हम अगित्ती वराइटी बाजून जुलाई में हम पचेत्ती वराइटी या फिर हम समय के अनुशार ही वराइटी का चुनाव करते हैं, खेत का चुनाव इसके खेत में अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाई फिर आप हैरों की साता से दो तीन बार अच्छी तरह से जुताई कर दे फिर आप लेजलेवर की साता से खेत को संतल कर दे अगर खेत पिरानी है तो आप रोटावेटर की साता से दो तीन बार जुताई कर दे फिर आप हैरों क तो खेट को लेजर लेवलोर की साइथा से संतल कर दे Congratulations ow जाई मिट्टी without सबसे पहले एपनेर की मिठी की जांस करवा ले जिससे में यह पता सब जाता कि मिठी में कौन कौन से पौछ язत्यों की कमी है वो खेत की मिट्टी किन किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टी में कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे केहू, चन्ना, अरहर, शर्सू, राया, बर्सीन, गन्ना, अलू, मक्का, बाजरा, कपास मिट्टी की जांच से हमें यह पता चल जाता कि इस मिट्टी का पी-च मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जांच, अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं यह परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का उंकौन सी फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जांच करवा लिए अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पी-पिम ज़्यादा हो सकता है और बीज उंकौन के समय एक समस्या बन जाता है अगर पानी का पी-पिम एक जार से कम है तो यह ऐसे भी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का उंकौन सोपरतिस्थ हो जाता है अगर पानी का पीपे में एक जाड़ से जाजा हता है तो इसमें बेजगां कुण सही तरिक्के से नहीं हो पाता है इसलिए पानी की जांस करवाना बहुत जुरूरी है गौार की फचल में मेट टुबल के पानी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे गौार की फचल ची नहीं होती है अगर सिचाय के लिए जूर्त पड़े तो हमें नहीं पानी का ही इस्तेमाल करना चाहिए खेत की त्यारी हुए गौबर की खात अगर आप खेत में गौबर की खात का इस्तेमाल करते हैं गौबर की खात जमीन में अच्छी तरह भी खायकर जमीन को सुम्तल कर देना चाहिए गौबर की खेते के लिए भूमी गौबर की खेते के लिए उंचित जल्ड निकास सबादी दोमट वा बलूई दोमट मिटी से रोत्म रहती है यह पसल सिंचित वा एस सिंचित दों चेतरों में सफलता प्रूप उगाई जा सकती है अलकिसारी वा लवनिय भूमी जिसका प्याच मान साड़े साथ से साड़े आठ तक हो वहीं पर गौबर की खेते हैं सानी से की जा सकती है गौबर के लिए एक जुताई मिल्टी पलटने वाले हल या डिसक हैरों से क्रोश जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए इसके उपरांत एक कल्टिविटर से जुताई प्रियापत रहता है जिसमें मर्दा नमी संक्सित रहे जुलाई जुन के दिवतियों पकवाड़े में ही करने चीए इस प्रकार त्यार खेत में खर्पतवार कम पनपते हैं गौबर पसल के लिए जलवायू गौबर एक सुका सहन करने वाली गरम जलवायू के पसल है यह उन्चेतरों में असानी से उगया जा सकती है जहां पर ओसित वायर्षिक वर्षा 30 से 40 संटीमेटर तक होती हो विजों के अंकूर्ण वाय जड़ों के विकास के लिए 25 से 300 संटीमेटर के निचे तामान उप्यूकत होता है गवार एक परकास से विदन से फसल है अता इस फसल में फूल वाय फलियों का निवान के वर खरीब के मौसम में ही होता है अता दिक बारिस वर्षांत वाट ठंड को या सैननी कर पाती है जिन छेतरों में अता दिक गरमी पड़ती है पंतु सिचाइगी सुविद्धा उपलब्ध है वहाँ पर गवार की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है सुसक और अज सुसक दोनों दसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है गवार एक उसन कटे बंद्या फचल है जो अठारा से तीस डिग्री सलस्टिस के उस्टामार मरपकती है ख्रेब की गरम और आदर जलवाईयों के कांड़ पेड़ों की वर्दी बहुत अच्छी होती है शृष के मौसमें इन फचलों की दिलाब दैगने होती है यह फचल से भी बरगार के मिट्टी में उगाई जा सकती है अच्छे जल्म निकास वाली मद्यम से भारी मिट्टी में फचल अच्छी तरह से बढ़ती है यदि मिट्टी की सत्य फशल पत्ति या फशल चकर फशल चकर को क्रोप रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है किसे निश्चित भूमी में निश्चित समय बारी फशलों को लगाता रदल बदल कर वोना ही फशल चकर कराता है फसल चकर का मुद्रेश्य किसी भी तरह के पोदे के लिए भूमे में मुझूद पोशक द्तों के जुश्दूपयों किसे भूमे की बोतिक और जेविक सित्ति में संतुलब बनाये रखना होता है लगातार फसल चकर अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वाली की तरह की परेशानियों से छुटकारा मिलता है फसल चकर का इस्तेमाल कर किसान भाई अपनी बुम्मी से लगातार अच्छी फसल ले सकते है और इसके अपनाने से खेत की उरुख सकता भी बनी रहती है दिशबर्ण आजाते हैं वे विशनियुण उत्रफन आने में चोटे लेगर भूमी के अंदर विशनly उत्पन हो जाने पर भूमी पहरीं अपाजाने वानी चोटी प्योगीमित्र की टनाश्ट्यों जाते हैं और भूमी दे हीने बादि रहां नहीं понравिकनि में बुम्मी की उर्ख सकती बनी रहती है फसल चक्कर के बनाने से बुम्मी में अमलिया और सारी गुंड पोशक्तत्त और जविक प्रदार्तों की मातरा संतुलित रहती है फसल चक्कर के बनाने से फसल में कई तरह के कीट और बीच जनित रोग नहीं लगती है इसके बनाने से फ फसल छक्र अपनाने से फसलों में रोग भी काफी कम ही देखने को मिलती नियुकि किसान्व बाइयो दोडारा रसनेक दोयांपर क्या जानवाडा कर्ची भी कम होगा जाता है। फसल चक्कर के दोरान फली वाली फसलों के बोने पर खेत में नाइट्रोजन की पूर्टी बनी रहती है। फसल चक्र अपनाने से खेत में खरपतवार में कमी देखने को मिलती है क्योंकि फसल चक्र करके दोरान अधिक गुड़ाय वाले फसलों को बोने पर खेत में खरपतवार नश्ट हो जाते हैं। फसलों को उगाने के बाद दो से तिन साल में एक बार धनलनी फसलों को जुरूर उगाना चीए। जो वराइटी अच्छा उत्पादन देती हो जिसका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा हो और जिसकी मार्केट में बहुत ज्यादा मांगो और उसका बाव भी अच्छा हो क्योंकि एक बड़ी एक क्वालिटी का बीजी हमें का अच्छा उत्पादन और मुनाफ़ा दे सकता बेज की उनत किसमे गवार की उनत किसमे बजार में गवार की कई उनत किसमे देखने को मिल जाती है जिने चारे दाने और अरीफलियों के दार पर तीन बागों में बाटा गया है उनत किसमे इस प्रकार है दानों के लिए उनत किसमे अजजी 365, तुटवन्टी, अरे फ़लियो तो उनत किसमे I.C. 1883, पुशा मोस्मी, अरे चारे के लिए उनत किसमे, ये मुख्यत अरे चारे के लिए उप्योग की जाती है, बुंदेल गवार 3, गवार करन्ती, बुंदेल गवार 2, गोराट 80, बुं उनत किस्मों का ही चुनाव करना जाए अगर आप एरेजग के लिए उपयोग करते हो तो इता की पेसल के लिए 8-9-6 किलोस प्रियापत रहता है और आप इसके इलावा आप रेचारे के लिए फसल का उप्योग करना चाहते है तो सोड़ा से सतरा किलो पीज परतियंकर की जूड़त होती है इन विजो को खेत में लगाने से पहले उने कैप्टान या बावस्ट्रिंग की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए ताकि विजो को वार में फंफुद्ध या फंगस जैसे रोग ना लगे पुद्धोय में जड़ों के दिक मातरा में गांट फायदा करने के लिए ज्वानु रोद्दक राइजोबियम उरक से उप्चारित कर लेना चाहिए एक एक एक्टर के खेत में 200 ग्राम की मातरा वारी दो पैकट वा कंटर से हम उप्चारित करते हैं फंगिसाइड को उप्चार करने का मुंन उदेश्य है फंगस जैसी लिए किया जाता है और इंसेक्टिस्याइड दुआउं से उप्चारित करने का मुख्या उद्यस्या दिमक जैसी रोख्थाम के लिए किया जाता है और राज्योवियम कल्चर का उप्योग खेत में जिवाणों की संख्या बढ़ाने के लिए उप्योग किया जाता है जिससे खेत में जिवाणों की संख्या बढ़ जाई जिससे की ए पर एक्तरत की लिए जाती है लेकिन फसल की पावरेंबी कवस्ता में पोशक तत्तों की फुर्ति के लिए 20 किलो नाइट्रोजन वाज 40 किलो फासपोर्स पर टेर प्रयापत रहता है पूरो नाइट्रोजन वे फासपोर्स की मातरा गवाई के समय खेत में डाल देनी चीए इस इसके अत्रित गवार की विजाई को बुआई से पहले राज जोबियम कल्चर की 600 ग्राम मातरा को एक लेटर पानी वाड डाइसो ग्राम गुड के गोल में 15 किलो ग्राम भी उसको प्चारित कर चाहा में शुका कर बोना लाब दया करता है खेत की तेहरी के समय पांच टन ग गवाई हमेशा पंक्तियों में करें बॉआई हल के कुंडों में अथा सीडर की साहता से करें कुडो में पोदों की जुडों के पास वर्षा जल से भी अधिक संग를त होता है जिससे पैदावार अधिक मलती है और फसल की देख़वाल करने में भी असानी रहती है गोहार के पुवाई पंक्ति से पंक्ति की दूरी 45 से 50 सेंटीमेटर तता, पुध्री से पुध्र की दूरी 10 से 15 सेंटीमेटर कणने चाहे, घराई 4 से 5 सेंटीमेटर पर करने चाहे पुवाई के समा बूमि के प्रयापत मातरा में बातर न का सास 500 मिलिमेटर को डाइसोलेटर पानी में मिला कर इसका छुटकाव कर दे जिसे की केद में खरपतवार नहीं हुगे खरपतवार नियंतर गवार के फसलों को खरपतवारों से पूर्ण त्या मुक्त रखना चीए खरपतवार निकल जाते हैं जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वद्दूब गास परूक है गवार की फसल में समासमा पर निराई गुड़ाई करके खरपतवारों को निकालता रहना चीए इससे पुद्दर की जोड़ों का विकास भी अच्छा आता है और जोड़ों में वायू संचार भी बढ़ता है दाने वाली फसल में बैसालीन एक के लोग प्रती एक्टेर की दरसे खेत में बुवाई से पूरों मर्दा की उपरी आट से दस सेंटीमेर से सत्य बार शटकाओ कर खत्र पार उपर नियंतर पाया जा सकता है करपतवारों के नियंतर ने एक तूप फसलों की बुवाई के दो दिन पर चात पैंडा में लिथ्यान तिस परसंट इसी का भी शटकाओ कर सकते हैं बिज़ाई के 30 दिन बाद खेत में खर्पतवार उग जाते हैं जिस खर्पतवार उगने के बाद हमें उसकी निराई या गुडाई आथ से ही कर देनी चाहिए निराई गुडाय करने के बाद अगर खेत की सिचाई करनी है तो 30 दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल प्रबंदन अगर खेत में पानी का बराव ज़्यादा हो चलिए हैं तो घृण निकासी का प्रबंदन करना चाही है क्योंकि गौर की फचलों में ज़्यादा पानी की जुट नहीं होती हैं गवार की फसल में कीट वर रोग फ्रवंदन दिमक फसल के पोदों की जोड़ों को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बोई से पहले अंतिम जुताई किसमे खेत में किलून पोस एक पाइंट पांच पत्ति सतिया कलोरिफाइस पाउडर 20 से 25 किलो परती एक्टेर की दर से भू फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके नियंतन के लिए खेत के आज पास पाई रहने चाहिए तथा खेत में प्रकॉप होने पर मिथाईल पैराथियोन या क्यून नोल फास एक पाइंट पास पत्तिस चुन की 20 से 25 किलोग्राम आतरा पत्तियाक की दर से मोहिला या किट पोदक के कमल बागो का रशुक्स पर फसलों को आनी पुंचाते है इसके नियंतन के लिए ट्रमातर को पानी में गोल बनाकर पत्तियाक्टर की दर से चुटकाओ करना चाहिए वैक्ट्रियर बलाइट या गवार की बहुत आनिकर बिमारी है इस बिमारी के के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस मेमारी के नियंतन है तो रोग रोधी किस्मों का उगाना चाहिए बिज को दो ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से पर्ति किलो बीज की दर से उप्चारित करकर बोना चाहिए चाहिए इस रोग के कांड पोद्दे के उपर करने än में प्लानोफिक्स वाकलटार जैसे टोनिक का इस्तिमाल करना कणने से फ्पूलों के शंख्या में जबर्द्स्थत वद्द्दी होत्ती फली कि की शंख्या जदा से जदा बंती है फूल जड़ते नहीं है 15-20 दिनों के अंत्राल में हमेंकी दो थीन सप्रे करने चाह रहतेला की रोक थाम के लिए हम मोनो क्रोटोफास या इंडिकलोराइड या टाटा का असा टाप जैसे दुवाई यों का छिटकाव करना चाहिए अन्य के टवाय रोक रोक थाम के लिए आप अपने अस्दिक की डोक्टर से भी संपरक कर सकते हैं इसके बार जैसे ही पैदाव अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आए तो शूडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर और इंडियन टेक्निकल फर्मिंग को स्क्राइब करें धन्यवाद झाल